C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ तेईस। पाठ सात। खेल गीत। शीर्षक टिल्लू जी। टिल्लू जी स्कूल गए, बस्ता घर पर भूल गए। रस्ते भर थे डरे डरे, पहुँचे गेट पर अरे अरे। छुट्टी का नोटिस चिपका, देख खुशी से फूल गए। दोनों बाहें माँ के डाल गले में झूल गए। लेखक नरेश सक्सेना। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र दाईं ओर ऊपर दिखाया गया है, जिसमें टिल्लू स्कूल के दरवाजे पर खड़ा है, पर उसे याद आया कि स्कूल का बस्ता तो वो घर पर ही भूल गया है। दूसरा चित्र पृष्ठ के बाईं ओर नीचे दिखाया गया है, जिसमें टिल्लू जी अपनी माँ की पीठ पर बड़ी खुशी से सवार हैं, क्योंकि स्कूल में उन्हें छुट्टी का नोटिस दिखा, इस वजह से वो बहुत खुश हैं। पृष्ठ 24
पढ़िए, समझिए और मिलाइए। मित्रों या सहेलियों को देखकर, शिक्षक को देखकर, माँ को देखकर, रिक्त स्थान को देखकर, रिक्त स्थान को देखकर। आप और किसे देखकर खुश होते हैं, उनका नाम दिए गए दो रिक्त स्थानों में लिखिए। शब्दों का खेल। पढ़िए, समझिए और लिखिए। यहाँ पर बाईं ओर अनुस्वार दिया गया है, यानी अंग लिखा गया है, और दाईं ओर अनुस्वार के लग जाने से जो संपूर्ण शब्द बनता है उसका निर्देश दिया गया है। उदाहरण के तौर पर अंग जमा गूर बना अंगूर, यानी गूर के आगे अंग लगाने से एक सार्थक शब्द बना अंगूर। ऐसे ही और समूह दिए गए हैं जीर, डा, दर और बर। इनके शुरू में अंग यानी अनुस्वार लगा देने से कौन-कौन से शब्द बनते हैं, उन्हें दाईं ओर दी गई रिक्त जगहों पर लिखिए।
पृष्ठ 25 मिलकर पढ़िए। शीर्षक, नटखट दिवाकर। दिवाकर पाँच वर्ष का नटखट लड़का है। सारे दिन ठिठोली करता है और सबको हंसाता है। उसे गणित सीखने की बहुत लगन है। उसकी बड़ी बहन मीना उसे संख्याओं को जोड़ना सिखाती है और दिवाकर ध्यान से सीखता है। दिवाकर कहता है,
एक और दो तीन।
मीना कहती है,
सपेरा बजाता बीन।
दिवाकर कहता है,
तीन और चार सात।
मीना कहती है,
लाओ कलम दवात।
दिवाकर दौड़कर कलम दवात ले आता है और मीना उसे संख्याओं के जोड़ लिखना सिखाती है। एक जमा दो बराबर है तीन तीन जमा चार बराबर है सात। आज इतवार का दिन है। दादाजी ने आज कुल्फी बनाने के लिए बहुत सारा दूध मंगाया था। दादी ने सवेरे नौ बजे कढ़ाई में दूध उबालने के लिए रख दिया। दूध को कभी माँ और कभी चाचा जी थोड़ी-थोड़ी देर में चमचे से चलाते रहे। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र दाईं ओर ऊपर दिखाया गया है, जिसमें एक सपेरा बीन बजा रहा है और एक सांप उस बीन की धुन में मस्त होकर उसके सामने फन फैलाए बैठा है। उसके ठीक नीचे दिवाकर और उसकी बहन दिखाए गए हैं, जिसमें दिवाकर की बहन उसे जोड़ करना सिखा रही है और उन दोनों के ऊपर लिखा है एक और दो तीन। दिवाकर गणित सीखता हुआ बहुत प्रसन्न नज़र आ रहा है। नीचे बाईं ओर दिखाए गए चित्र में रसोई का दृश्य दिखाया गया है और रसोई में गैस पर कुल्फी बनाते हुए मम्मी नज़र आ रही हैं और पापा कुल्फी बनते हुए देख रहे हैं। पृष्ठ 26।
दस बजे तक दूध गाढ़ा हो गया। माँ ने उसे ठंडा होने के लिए रख दिया। दिवाकर बड़ी उत्सुकता से सब देख रहा था। ग्यारह बजे चाचा जी बाज़ार से बर्फ़ ले आए और उसे कूटकर मटके में भर दिया। उसमें नमक भी मिला दिया। दादी और माँ ने गाढ़े दूध में चीनी, केसर तथा पिस्ते और बादाम काटकर डाले। फिर कुल्फी के तिकोनों में दूध भरकर मटके में डाल दिए। तब तक एक बज गया था। दिवाकर ने दादाजी से पूछा।
दादाजी, कुल्फी कब तक बनेगी?
दादाजी ने कहा, बेटा, पाँच बजे तक बनेगी। दिवाकर मीना के साथ खेलने चला गया। कुछ देर बाद दिवाकर ने दादाजी के पास जाकर पूछा।
दादाजी, क्या बजा है?
दादाजी ने अपने कमरे में लगे घंटे की ओर देखकर कहा, बेटा, दो बजे हैं। दिवाकर बेचैनी से पाँच बजने की प्रतीक्षा करता रहा। कुछ समय बाद वो फिर दादाजी के पास गया और पूछा।
दादाजी, अब क्या बजा है?
दादाजी ने फिर घंटे की ओर देखा और बोले, बेटा, तीन बजे हैं। दिवाकर ने भोलेपन से खुश होकर कहा।
दादाजी, दो और तीन पाँच होते हैं तो अब पाँच बज गए, इसलिए कुल्फी खा सकते हैं।
दादाजी हंस पड़े। उन्हें दिवाकर की कुशाग्र बुद्धि पर बहुत आनंद आया। <laughs> लेखिका मालती देवी। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र दाईं ओर ऊपर दिखाया गया है, जिसमें दादी और दिवाकर की माँ कुल्फी बनाकर उसे मटके में रखती हुई नज़र आ रही हैं। उन दोनों के हाथ में तिकोने हैं। दूसरा चित्र बाईं ओर नीचे दिखाया गया है, जिसमें दिवाकर अपने दादाजी से बात कर रहा है और पीछे दीवार पर एक घड़ी दिखाई गई है, जिसमें तीन बज रहे हैं। शिक्षण संकेत।
यह पाठ पढ़ने के आनंद को बनाए रखने के उद्देश्य से लगाया गया है।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.